वीरभद्र साधना भगवान शिव की सुरक्षा और उनके आदेश को मानने के लिए उनके गण सदैव तत्पर रहते हैं। उनके गणों में भैरव को सबसे प्रमुख माना जाता है। उसके बाद नंदी का नंबर आता और फिर वीरभद्र। जहां भी शिव मंदिर स्थापित होता है वहां रक्षक कोतवाल के रूप में भैरवजी की प्रतिमा भी स्थापित की जाती है। शिव के प्रमुख गण थे भैरव, वीरभद्र, मणिभद्र, चंदिस, नंदी, श्रृंगी, भृगरिटी, शैल, गोकर्ण, घंटाकर्ण, जय और विजय। इसके अलावा पिशाच, दैत्य और नागनागिन पशुओं को भी शिव का गण माना जाता है। ये सभी गण धरती और ब्रह्मांड में विचरण करते रहते हैं और प्रत्येक मनुष्य, आत्मा आदि की खैर खबर रखते हैं। वीरभद्र भगवान शिव के परम आज्ञाकारी हैं। उनका रूप भयंकर है, देखने में वे प्रलयाग्नि के समान, हजार भुजाओं से युक्त और मेघ के समान श्यामवर्ण हैं। सूर्य के तीन जलते हुए बड़े बड़े नेत्र एवं विकराल दाढ़े हैं। शिव ने उन्हें अपनी जटा से प्रकट किया था, इसलिए उनकी जटाएं साक्षात ज्वालामुखी के लावा के समान हैं। गले में नरमुंड माला वाले वीरभद्र सभी अस्त्र-शस्त्र धारण करते हैं। उनका रूप भले ही भयंकर है, पर शिवस्वरूप होने के कारण वे परम कल्याणकारी हैं। शिवजी की तरह शीघ्र प्रसन्न होने वाले हैं। वीरभद्र उपासना तंत्र में वीरभद्र सर्वेश्वरी साधना मंत्र आता है। यह एक स्वयं सिद्ध चमत्कारिक तथा तत्काल फल देने वाला मंत्र है। स्वयं सिद्ध मंत्र होने के कारण इसे सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती। अचानक कोई बाधा आ जाए, दुर्घटना का भय हो, कोई समस्या बार बार प्रकट होकर कष्ट देती हो, कार्यों में बाधाएं आती हों, हिंसक पशुओं का भय हो या कोई अज्ञात भय परेशान करता है, तो वीरभद्र सर्वेश्वरी साधना से उससे तत्काल राहत मिलती है। यह तत्काल फल देने वाला मंत्र कहा गया है। वीरभद्र मंत्र एक। ह ठ ठ ठ स चा ठन ठ ठ ठ हर हरौ हरौ ह्रैं क्षै क्षो क्षै क्षं हरौ हरौ क्षै ह्री स्मा धमा स्त्री सर्वेश्वरी हूँ फट स्वाहा। एक, यदि पशुओं से या हिंसक जीवों से प्राणहानि का भय हो तब मंत्र के सात बार जप से निवारण हो जाता है। दो, यदि मंत्र को एक हजार बार बिना रुके लगातार जप लिया जाए तो स्मरण शक्ति में अद्भुत चमत्कार देखा जा सकता है। तीन, यदि मंत्र का जप बिना रुके लगातार दस हजार बार कर लिया जाए तो त्रिकाल दृष्टि यानी भूत, वर्तमान, भविष्य के संकेत पढ़ने की शक्ति आने लगती है।
चार मंत्र का बिना रुके लगातार लक्ष्य जप यानी एक लाख जप रुद्राक्ष की माला से करने पर खेचरत्व और भूचरत्व की प्राप्ति हो जाती है। इसके लिए लाल वस्त्र धारण करके लाल आसन पर विराजमान होकर उत्तर दिशा की ओर मुख करके करना चाहिए। पांच इस साधना को हंसी खेल ना समझे, नहीं इसे हंसी ठहाके में प्रयास करना चाहिए। आवश्यकता पड़ने पर ही और स्वयं या किसी अन्य के कल्याण के उद्देश्य से ही होना चाहिए। किसी को परेशान करने के उद्देश्य से होने पर उल्टा फल होगा।